निष्पक्ष इलेक्शन कराने में EVM मशीन शुरुआत से ही विवादों में रही है। आज ये मामला सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट में लिस्टेड किया गया है, तो क्या आज EVM पर बैन लगा दिया जाएगा? पूरा मामला हम आपको विस्तार से बताएंगे, बने रहिए हमारे साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और फेसबुक चैनल को फॉलो करना ना भूलें। भारत के चुनाव में जब से EVM का इस्तेमाल शुरू हुआ, तभी से इसकी विश्वसनीयता पर सवाल भी उठने लगे। इसकी शुरुआत कांग्रेस के समय में हुई, इसीलिए उस समय की प्रमुख विपक्षी पार्टी बीजेपी ने इसका जमकर विरोध किया था। सांसद सुब्रमण्यम स्वामी ने तो इस पर एक किताब ही लिख डाली थी। लेकिन 2014 के बाद से बीजेपी ही EVM की सबसे बड़ी समर्थक पार्टी बन गई है, जहां देश के 22 राजनीतिक दलों ने EVM के बजाय बैलेट पेपर से चुनाव कराने की मांग की, वहीं बीजेपी इसके समर्थन में कई तर्क देने में लगी है। मध्य प्रदेश जन विकास पार्टी के अध्यक्ष मोतीलाल अहिरवार ने EVM के संबंध में याचिका लगाई है। 30 सितंबर शुक्रवार को इसे सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट की लिस्ट में शामिल किया गया है। मुख्य रूप से 8 पॉइंट पर सवाल उठाते हुए याचिका में बताया गया, भारत निर्वाचन आयोग ने खुद स्वीकार किया कि अगर कोई EVM तक पहुंच जाए तो EVM के वास्तविक डिस्प्ले को बदला जा सकता है या अतिरिक्त सर्किट बोर्ड डाला जा सकता है, जिससे मशीन के डिस्प्ले को बाहर से वायरलेस द्वारा कंट्रोल कर परिणाम के साथ छेड़छाड़ की जा सकती है। मतदान के आंकड़े और EVM की मेमोरी चिप को बदला भी जा सकता है। याचिका में बताया गया कि मशीन बनाने वाली कंपनी बीईएल, ECIL के इंजीनियर्स मशीन तक बिना किसी रोक-टोक के पहुंच जाते हैं। चुनाव में मशीन को बीईएल, ECIL के इंजीनियर्स तैयार करते हैं, चुनाव आयोग नहीं करता है। याचिका में मांग की गई है कि चूंकि भारत के संविधान के अनुच्छेद 324 के तहत चुनाव कराने की जिम्मेदारी चुनाव आयोग को दी है, न कि किसी कंपनी को, इसीलिए चुनाव के लिए मशीन चुनाव आयोग के इंजीनियर तैयार और सील करें। EVM खरीदने के बाद चुनाव आयोग या उसकी तकनीकी विशेषज्ञ समिति को मशीनों की जांच करनी चाहिए कि कंपनियों ने वैसे ही EVM सप्लाई की है जैसे उसने अनुमोदित किया था या इसमें कोई एडिशनल सर्किट तो नहीं डाला है, सॉफ्टवेयर में कोई फेरबदल तो नहीं कर दिया है। याचिका में कहा गया है कि EVM के संचालन पर चुनाव आयोग का कोई नियंत्रण नहीं है, जो संविधान के अनुच्छेद 324 का उल्लंघन है।
ये EVM के संबंध में भारत निर्वाचन आयोग ने कुछ दावे किए हैं। पहला दावा उन्होंने कहा है कि हमारी EVM स्टैंड अलोन मशीन है। यह दावा चुनाव आयोग का असत्य है। ये गुमराह कर रहा है, करने वाला है देश की जनता को। बेल और ECIL के जो इंजीनियर हैं उनकी सत्यनिष्ठा भारत के संविधान और चुनाव आयोग के प्रति नहीं है, उनकी सत्यनिष्ठा कंपनी के प्रति है। जिसकी सत्यनिष्ठा ही चुनाव आयोग और संविधान के प्रति नहीं है, उन्हीं के हवाले ईवीएम का संचालन चुनाव आयोग ने उनके हवाले कर दिया। ईवीएम पे होने वाले सभी काम तकनीकी हैं, बेल और ECIL के इंजीनियर करते हैं, पर भारत निर्वाचन आयोग ने राजनीतिक दलों और प्रत्याशियों को एजेंट के रूप में अपना इंजीनियर नियुक्त करने से मना कर दिया है। ये उन्होंने लिखित में जो ईवीएम मैनुअल जारी किया है उसमें सख्त निर्देश है कि जिस हॉल में एफएलसी हो रही हो या ईवीएम पे काम हो रहा हो, उस हॉल में बेल और ECIL के इंजीनियरों के अलावा कोई भी दूसरा इंजीनियर ना जा सके। ये सख्त निर्देश जिला निर्वाचन अधिकारी को दिए हैं।
याचिका में मांग की गई है कि कैंडिडेट और राजनीतिक दलों को अपने एजेंट के रूप में अपने इंजीनियर नियुक्त करने की अनुमति दी जाए। वीवीपैट प्रिंटर कंट्रोल यूनिट के बाद लगाना चाहिए, जिसे कंट्रोल यूनिट में वोट जाने के बाद वोटर को बताया जाए कि उसका वोट उसी कैंडिडेट को चला गया। याचिकाकर्ता ने मांग की है कि ईवीएम को पारदर्शी बनाया जाए या ईवीएम से चुनाव करना पूरी तरह से बंद किया जाए। प्रकरण में याचिकाकर्ता की ओर से एडवोकेट वरुण ठाकुर पैरवी कर रहे हैं। आपके इस पर क्या विचार हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही अन्य खबरों के लिए आज ही Equality News के फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करें और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।